मेरे एक सब्सक्राइबर ने पूछा कि सोयाबीन की सिंह भाई आपने बहुत सब्जियाँ बना दी है, ठीक है ना, सोयाबीन की सब्जी हमने बनाई हुई खा ली, कुछ नया बन सकता है सोयाबीन का? क्यों नहीं बन सकता भाई, बिल्कुल बन सकता है। तो मैंने बोला कि मंचूरियन की तरह आपको सोयाबीन के चिली मंचूरियन बना के दिखा दूं, तो बोले बिल्कुल सिंह भाई बना के दिखाइए ना आप, हमको तो बहुत पसंद आएगा। तो आज की रेसिपी है दोस्तों chilli soyabean recipe, जैसे हम मंचूरियन बनाते हैं ना उस तरह की। तो चलिए आज बनाते हैं chilli soyabean, बहुत ही शानदार बनने वाला, बच्चों को तो पसंद आएगा ही आएगा, बाकी बड़े और बुजुर्गों को मैं कह नहीं सकता। तो नमस्कार दोस्तों, Mr Singh kitchen में आपका बहुत स्वागत है। नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, और कुछ नहीं भैया वीडियो देख लीजिए आके। <laughs> चलिए स्टार्ट करते हैं। chilli soyabean बनाने के लिए मैंने डेढ़ कप सोयाबीन लिए हैं, जिसे soya चंक भी कहा जाता है दोस्तों। तो बस डेढ़ कप मैंने लिए, आसानी से आपको किसी भी किराना स्टोर मिल जाएगी और बहुत ही प्रोटीन से भरपूर होती है ये। तो चलते हैं नेक्स्ट स्टेप के ऊपर। पानी मैंने गर्म कर लिया है, दो गिलास पानी मैंने इसके अंदर डाल दिया था और सोयाबीन को हम इसके अंदर डाल देते हैं और पाँच मिनट के लिए इसे हम पकाएंगे। जी हाँ, पाँच मिनट के लिए पकाना है कि अच्छी तरह से बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। रेसिपी बहुत प्यारी है, बच्चों को तो इतनी पसंद आएगी जिसकी हद नहीं है। तो बस पाँच मिनट मैंने इसे पका लिया। ये देखिए फूल के भी बड़े हो चुके हैं, इनका साइज़ भी बड़ा हो चुका है। और बस इसको बस क्या करना है, अब इसकी फ्लेम कर देंगे बंद और इसे हम निकालेंगे। जी हाँ, तो इसका पानी हम सारा का सारा निकाल देंगे, जो इसका कुकिंग प्रोसेस है वो बंद हो जाए। कुकिंग प्रोसेस रोकना बहुत ज़रूरी है। तो बस गर्म पानी हमने सारा निकाल दिया और तुरंत इसको हम ठंडे पानी से धो लेंगे। जी हाँ, अच्छी तरह ठंडे पानी से धो लीजिए कि कुकिंग प्रोसेस इसका रुक जाए। तो बस ये ठंडे पानी से मैंने धो लिया है और अब बस इसका पानी सारा ड्रेन आउट कर लेते हैं। और इसके बाद क्या करते हैं, एक बाउल में मैंने निकाल लिया और इसको हल्के हाथों से दबा के, पूरा नहीं दबाना है इसको, हल्के हाथों से दबा के इसका पानी निकालना है। थोड़ा सा मॉइस्चर इसके अंदर रहना चाहिए, ये नहीं कि पूरा आप इसको दबा के बिल्कुल निकाल दे पानी, थोड़ा सा मॉइस्चर इसके अंदर रहना हमारा ज़रूरी है। तो बस ये सारे के सारे मैंने सोयाबीन के अंदर से वो निकाल लिया है पानी और बस थोड़ा मॉइस्चर है। एक टीस्पून इसके अंदर डालूंगा लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून नमक, बाकी स्वाद के अनुसार, और दो टीस्पून डालेंगे मैदा इसके अंदर। कोटिंग करनी है हमें और कोटिंग करके इसको शैलो फ्राई करेंगे, इसलिए इसके अंदर डाल रहे हैं कि मैदे से इसकी बाइंडिंग हो जाएगी। मैदा नहीं हो तो आप चावल का आटा भी डाल सकते हैं। एक टीस्पून मैं डाल रहा हूँ इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट। टीस्पून और टेबल स्पून का आप लास्ट तक ध्यान रखिएगा दोस्तों। तो बस इसको करते हैं मिक्स कि सारा का सारा हमारा जो है ना इसके अंदर हमने मसाला और अदरक लहसुन का पेस्ट डाला वो अच्छी तरह से इसके ऊपर कोट हो जाए। वो कोट करना बहुत ज़रूरी है। तो इसको हाथों से अच्छी तरह से मिक्स कर लिया, कोटिंग हो चुकी है। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप के ऊपर। दो टेबल स्पून मैं इसके अंदर ले रहा हूँ ऑयल। जी हाँ, टेबल स्पून, मैं इसलिए बोल रहा हूँ टेबल स्पून और टी स्पून का ध्यान रखिएगा। दो टेबल स्पून ऑयल लिया, गर्म हुआ ऑयल हमारा, और इसे मीडियम फ्लेम के ऊपर ही हम पकाएंगे। जी हाँ, मीडियम फ्लेम के ऊपर पकाएंगे। तो बस सारे के सारे सोयाबीन इसके अंदर हम डाल देते हैं हमारे इसके अंदर, और बस इसे हम हिलाते हुए पकाएंगे अच्छी तरह से, इसको मिक्स करते हुए कि भाई अच्छी तरह से इसका जो अदरक लहसुन का पेस्ट का कच्चापन है वो दूर हो जाए और इसका कलर बिल्कुल चेंज हो जाएगा। चार से पाँच मिनट इसे पकाना है मीडियम फ्लेम के ऊपर। जी हाँ, ये ध्यान रखिएगा, चार से पाँच मिनट। चार से पाँच मिनट पकाया, कलर आप देख लीजिए, पूरा का पूरा शानदार कलर आया ना, दिखने में कितनी अच्छी लग रही है ना। इसी तरह से अभी चिली सोयाबीन जब आगे बनेगी ना तो आपका मुंह में पानी आने वाला है। तो बस इसको फटाफट से निकाल देते हैं और चलते हैं हम इसके नेक्स्ट प्रोसेस के ऊपर। अब क्या करना है हमें, तो बस एक कढ़ाई ले रहा हूँ मैं इसके अंदर और इसमें डाल रहा हूँ दो बड़े चम्मच ऑयल। जी हाँ, ऑयल डाल चुका हूँ मैं इसके अंदर और ऑयल को करना है हमें गर्म। जी हाँ, बस ऑयल गर्म हो चुका है। इसमें डालूंगा दस से बारह कलियाँ लहसुन की, एक इंच का अदरक का टुकड़ा और दो हरी मिर्ची। इसके अंदर मैंने बारीक चॉप करे थे अदरक लहसुन और हरी मिर्ची थोड़ी सी लंबी लंबी। इसे हमें पकाना है तीस से चालीस सेकंड तक। फ्लेम यहाँ रहेगी हाई फ्लेम। जी हाँ, हाई फ्लेम पे काम होगा इसके अंदर। तीस से चालीस सेकंड इसे पकाना है। तो कलर चेंज हो गया, कच्चापन अदरक लहसुन का चले गया, तो बस ये हो पक चुकी है। अब हम इसके अंदर डालेंगे प्याज। मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए जिनको मैंने स्क्वायर कट में काटा है। इनके इस तरह से छल्ले खोल लिए, मतलब जिस तरह से आपने देखे ना ना इस तरह से। एक शिमला मिर्च ली है, उसे मैंने स्क्वायर शेप में काटा है। क्रंचीपन चाहिए हमें प्याज का और शिमला मिर्च का। और भी आप कोई सब्जियां इसके अंदर डालना चाहें तो आप डाल सकते हैं, लेकिन मैं बिल्कुल सिंपल मेथड से बना रहा हूँ जो घर के अंदर मिल जाती है। इसे हमें पकाना है दो से तीन मिनट, हाई फ्लेम पे ही काम होगा। दो से तीन मिनट पकाना है, लेकिन क्रंचीनेस <clears throat> इसकी रहनी चाहिए इसके अंदर, ये ध्यान रखिएगा। दो से तीन मिनट मैंने इसे पकाया प्याज और शिमला मिर्च को। अब क्या करेंगे इसके अंदर भाई, इसके अंदर अब हम डालेंगे सॉसेस। तो दो टीस्पून मैं इसके अंदर डाल रहा हूँ चिली सॉस और दो टीस्पून डाल रहा हूँ green chilli sauce. Teaspoon tablespoon का ध्यान रखिएगा। और दो टीस्पून नहीं डाल रहा हूँ इसके अंदर, चार टीस्पून डाल रहा हूँ हमारा टमाटो केचप, इससे फ्लेवर बहुत हटके आएगा। और दो टीस्पून मैं डाल रहा हूँ डार्क soya सॉस, आपके यहाँ नॉर्मल soya सॉस हो वो भी डाल सकते हैं। खट्टेपन के लिए डाल रहा हूँ दो टीस्पून इसके अंदर विनेगर। जी हाँ, विनेगर आप वाइट विनेगर ले सकते हैं, नॉर्मल विनेगर ले सकते हैं। एक टीस्पून डाल रहा हूँ शुगर। शुगर हमारे खट्टेपन को और सबको बैलेंस कर देगी, ये ध्यान रखिएगा। <clears throat> तो बस ये हो गया हमारा। अब इसे पकाना है हमें दो से तीन मिनट। ये भी फ्लेम हाई रहेगी यहाँ पर, क्योंकि सॉस को अच्छी तरह से हम इसको अंदर पकाएंगे ना तो सब्जियों में एक फ्लेवर आ जाएगा इसका बहुत अच्छी तरह से, और सॉस थोड़ी ड्राई हो जाएगी। तो सॉस देखिए ड्राई हो चुकी है, दो से तीन मिनट मैंने पकाया। ये देखिए आप कंसिस्टेंसी देखिए, इस तरह से ड्राई हो चुकी है ना। लेकिन अभी क्या करना है, हम सोयाबीन डालेंगे ना तो जो भी ड्राइनेस होगी वो ख़त्म कर देगा। तो थोड़ा सा इसके अंदर पानी डालते हैं। तो एक गिलास मैं इसके अंदर डाल रहा हूँ पानी। जी हाँ, एक गिलास पानी डाल रहा हूँ। और पानी डालने के बाद इसके अंदर एक उबाल का वेट करते हैं हम कि एक उबाल आ जाए, बस कच्चापन पानी का जो है ना वो ख़त्म हो जाए। एक उबाल आ चुका, बॉयल आ चुका। इसके अंदर हम डाल देंगे हमारे सोयाबीन। जी हाँ, सोयाबीन डाल देंगे। और इसके बाद इसमें डालेंगे हम आधा कप इसके अंदर हरा प्याज। जी हाँ, हरा प्याज ज़रूर डालिएगा दोस्तों, एक तो फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा और दिखने में बहुत सुंदर दिखेगी। तो बस इसे पकाएंगे हम चार से पाँच मिनट। चार से पाँच मिनट पकने के बाद आप देखिएगा सॉस हमारी बिल्कुल गाढ़ी हो चुकी है और गाढ़ी हो जाएगी। वरना हम चाहते हैं तो इसके अंदर कॉर्नफ्लावर डाल के भी इसको गाढ़ा कर सकते हैं, लेकिन सोयाबीन खुद उसको सोख लेगी। तो ये देखिए बिल्कुल कंसिस्टेंसी आप देख रहे हैं, सॉस हमारी गाढ़ी हो चुकी है, सोयाबीन ने पूरा का पूरा सॉस का फ्लेवर इसके अंदर आ चुका है। तो बस अब क्या देरी है, फटाफट से गर्मा गर्म करते हैं सर्व। बच्चे हो, बुजुर्ग हो, बूढ़े हो, सबको पसंद आएगी। एक बार ट्राई करके जरूर देखिएगा और बहुत जल्दी बन जाएगी दोस्तों, ये ध्यान रखिएगा।
बस हरे प्याज से थोड़ा सा गार्निश कर देते हैं और बस अब आ रहा है ना मुंह में के अंदर पानी, भाई मेरे तो मुंह में अंदर पानी आ रहा है, मैं तो जा रहा हूँ खाने। अब आप कब खा रहे हैं, कब बना रहे हैं, मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो कैसी लगी मेरी रेसिपी, अच्छी लगी मेरी रेसिपी तो मेरी वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। नई रेसिपी नई वीडियो के साथ वापस हाजिर होता हूँ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।